भारत अपने संविधान के हिसाब से चलता है और हमें अपने लोकतंत्र को मजबूत बनाए रखना होता है। हमारे लोकतंत्र पे प्रहार बहुत ही ज़्यादा बुरे तरीके से किया गया है पिछले करीबन आठ सालों से। अपने लोकतंत्र को बचाने के लिए आवाज़ सदा उठाए। कोई आपकी आवाज़ को दबाने की कोशिश करे तो आप चुप न रहें, क्योंकि लोकतंत्र में सबसे मजबूत चीज़ होती है आवाज़ और उठती हुई आवाज़। चुनाव हो चुके हैं, अगली सरकार बनेगी जब 10 मार्च को रिजल्ट्स डिक्लेयर होंगे। जब वोट्स की काउंटिंग होगी तो पोस्टल बैलेट की तरफ ध्यान रखे जाएंगे और उसके पहले पारदर्शिता के लिए हमारा चुनाव आयोग पोस्टल बैलेट वोटर्स लिस्ट अपने हर प्रत्याशी को देगा ताकि वे उसमें देख ले कि कोई त्रुटि ना हो। परंतु इसके अलावा भी तीन सवाल हैं मेरे। पहली बात, चुनाव आयोग ये बताए कि कितना पैसा पकड़ा गया चुनावों के दौरान जो इलीगल था और अलग-अलग विधानसभाओं से पकड़ा गया। तो टोटल कैश जो आपने पकड़ा और हर विधानसभा वार आप उसे बताइए कौन-कौन सी गाड़ियां उसमें सीज करी गई और कितने लोगों की अरेस्टिंग करी आपने। दूसरी बात, कितनी शराब पकड़ी गई, कौन-कौन सी विधानसभा से पकड़ी गई और कितने लोगों की अरेस्टिंग हुई और इसका मूल्य कितना है। और तीसरी बात, आचार संहिता के लागू होने के बाद बहुत सारे trucks पकड़े गए थे इलीगल माइनिंग करते हुए, तो कितने ट्रक पकड़े गए, किस किस के वो ट्रक हैं, कितने लोगों को अरेस्ट किया गया, ये सारी बातों को साझा करे चुनाव आयोग। और वैसे एक और भी सवाल है मेरा कि वो जो शराब पकड़ी गई है उसका क्या किया जाएगा, क्या उसे डिस्ट्रॉय किया जाएगा या उसका इस्तेमाल किसी तरीके से किया जाए, बताए चुनाव आयोग। हमें इंतजार है क्योंकि हम लोकतंत्र की आवाज़ हैं और हम लोकतंत्र को मजबूत बनाए रखने में अपने चुनाव आयोग से जिम्मेदारी की अपेक्षा भी रखते हैं और उनको सहयोग भी दे रहे हैं कि आप जिम्मेदार बनिए और ये सारी इंफॉर्मेशन, ये सारी बातें आप जनता के सामने रखें।